नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित आप सबका स्वागत करता हूं Birds care info YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको Baby Parrot से रिलेटेड सारी जानकारी मिलने वाली है। तो आज की वीडियो बहुत ही अल्टीमेट और नॉलेजेबल होने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर सेट कर ले ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप जानो कि Baby Parrot kis month से मिलते हैं, इनका प्राइस 2023 में क्या रहने वाला है, आपको कब और किस एज का Baby Parrot लेना चाहिए जिससे आपको उसकी केयर करने में ज़्यादा दिक्कत ना हो। तो लगभग मैं Baby Parrot से रिलेटेड सारे टॉपिक्स को कवर करने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि Baby Parrot kis month में मिलते हैं, लेकिन उससे पहले यह जानना ज़रूरी है कि पैरट ब्रीड कब करते हैं, क्योंकि उसके बाद ही Baby Parrot मार्केट में आते हैं। तो ये जान लीजिए कि पैरट ब्रीडिंग कब करते हैं। तो देखिए, जब ठंड स्टार्ट होती है तब से इनका ब्रीडिंग सीजन भी स्टार्ट हो जाता है, यानी कि सितंबर से दिसंबर तक ये ब्रीडिंग करते हैं, इनका ब्रीडिंग टाइम होता है। ब्रीडिंग के डेढ़ से दो महीने के बाद Baby Parrot मार्केट में मिल जाते हैं, मतलब मिड दिसंबर से लेकर अप्रैल मंथ तक आपको Baby Parrot मिलते हैं। इसके बाद धीरे धीरे आपको Baby Parrot मिलना बंद हो जाता है, क्योंकि तब तक सारे Baby Parrot बड़े होने लगते हैं। तो दोस्तों ये रही बात कि Baby Parrot कब से कब तक मिलते हैं। अभी हम ये बात कर लेते हैं कि हमें Baby Parrot यानी तोता का बच्चा कब और किस एज का लेना चाहिए जिससे हमें उसके केयर करने में ज़्यादा दिक्कत ना हो। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप जो Baby Parrot ले रहे हैं उसका एज क्या है। अगर आप गलत एज का Baby Parrot ले लेते हैं, मतलब आप, आप बहुत ज़्यादा छोटा चिक ले लेते हैं जिसे हर कोई नहीं संभाल पाता, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप किस एज का Baby Parrot ले रहे हैं। आपको हमेशा 30 से 45 दिन के बच्चे लेने चाहिए। 30 दिन से कम एज का बच्चा आपको भूल कर भी नहीं लेना है। अगर आप 30 से कम एज का पैरोट लेते हैं तो इसका नतीजा ये होगा कि वो आपसे संभल ही नहीं पाएगा। आप उसकी कितनी भी केयर कर लो वो मर जाएगा, क्योंकि मैंने पहले भी कहा उतना छोटा चिक हर किसी से नहीं हैंडल हो पाता है। रिसेंटली मेरे व्यूवर्स का मैसेज आया था कि उनका Baby Parrot बीमार है और कुछ ही दिन बाद वो मर भी गया, क्योंकि इनके पैरट का एज 30 दिन से कम था। आपको किस एज का Baby Parrot लेना चाहिए इस टॉपिक पर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है। वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर मैं comment सेक्शन में पिन कर दूंगा। लिंक पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं।
और Baby parrot कभी भी आपको सीजन के स्टार्टिंग में नहीं लेना है, क्योंकि इस टाइम ठंड बहुत ज़्यादा रहती है। ऐसे में आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है उसकी केयर करने में। अभी आप ये जान लीजिए कि आपको Baby parrot किस टाइम पर लेना चाहिए। आपको हमेशा Baby parrot तब लेना है जब ठंड कम हो रही होती है, मतलब आप मार्च या अप्रैल month में ही कोई पैरोट लीजिए, क्योंकि इस टाइम पर ठंड खत्म होने को रहती है, जिससे आपका Baby parrot बिल्कुल भी सेफ रहेगा। क्योंकि पैरोट या बर्ड्स गर्मी को झेल लेते हैं पर उनसे ठंड बर्दाश्त नहीं होती, और यही रीज़न है कि आपके ज़्यादातर पैरोट ठंड के टाइम पर ही मरते हैं। और मार्च और अप्रैल में Baby parrot लेने के एक और फ़ायदा है, इस टाइम पर Baby parrot का सीज़न ख़त्म होने को रहता है, जिसे ये आपको सस्ते में मिल जाएगा। जनरली पहाड़ी तोते के बच्चे का प्राइस पाँच हज़ार से सात हज़ार रुपये पेयर रहता है। वहीं अगर आप इस टाइम पर Baby parrot लेते हैं तो आपके दो से तीन हज़ार रुपये बच सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में यही था। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला हो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आज के वीडियो को हम यहीं पे वाइंड अप करते हैं।
आशा करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.